नमस्कार, आप देख रहे हैं Good Morning TV और मैं हूं आपके साथ हर्षिता। बड़ी खबर Rewa से, जहां लापता एक वृद्ध का जंगल में कंकाल मिलने से सनसनी फैल गई। उसका कंकाल पेड़ में रस्सी के सहारे लटक रहा था। प्रथम दृष्टया मौत के कारण स्पष्ट नहीं हो पाया है। हालांकि पुलिस उसकी आत्महत्या की आशंका जता रही है। घटना डभोरा थाने के खेरहाई जंगल की है। जंगल में मंगलवार की दोपहर वृद्ध का कंकाल बरामद हुआ। जंगल गए चरवाहों ने भीषण दुर्गंध आने पर जब समीप जाकर देखा तो पेड़ में कंकाल लटक रहा था। उन्होंने घटना की सूचना पुलिस को दी, जिस पर पुलिस मौके पर पहुंच गई। इस दौरान सीन ऑफ क्राइम यूनिट के वरिष्ठ वैज्ञानिक अधिकारी डॉक्टर आरपी शुक्ला ने टीम के साथ घटनास्थल का निरीक्षण किया। कंकाल मुख्य सड़क से करीब 200 मीटर अंदर महुआ के पेड़ में लटक रहा था। कंकाल की पहचान लल्लू प्रसाद चर्मकार 80 वर्ष निवासी खेरहाई थाना डभोरा के रूप में हुई है। वो 10 अगस्त को घर से लापता हो गया था, जिसकी परिजन तलाश कर रहे थे। काफी प्रयास के बाद भी वृद्ध का पता नहीं चला तो मंगलवार की सुबह परिजनों ने डभोरा थाने में गुमशुदगी दर्ज कराई थी। प्रथम दृष्टया घटना को आत्महत्या मानकर पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। आशंका जताई जा रही है कि 10 अगस्त को ही उसने ये आत्मघाती कदम उठा लिया था। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भिजवा दिया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। आगे के अपडेट्स, खास खबर और स्पेशल रिपोर्ट्स के लिए बने रहिए Good Morning TV के साथ। Good Morning TV को यूट्यूब में सब्सक्राइब करें, हमारी खबरों को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। नमस्कार।